Canada में भारतीय छात्र उनके संभावित deportation को लेकर विरोध कर रहे हैं और दावा कर रहे हैं कि उन्हें immigration agency ने धोखा दिया है और उन्हें फर्जी दस्तावेज दिए हैं। ये मामला तब सामने आया जब इन छात्रों ने Canada में permanent घर के लिए आवेदन किया। आखिर मामला क्या है? दरअसल Canada से 700 छात्रों को वापस भारत भेजे जाने की तैयारी है। इन पर फर्जी एडमिशन लेटर से दाखिला लेने का आरोप है। ये छात्र 2018 से 19 में स्टडी वीजा पर Canada गए थे। उन्होंने पढ़ाई पूरी कर ली और वर्क परमिट भी हासिल कर लिया है। अधिकारियों ने जांच की तो पाया कि उन्होंने फर्जी दस्तावेजों पर वीजा हासिल किया था। सामने आया है कि पंजाब के जलंधर जिले के दो एजेंटों ने फर्जी दस्तावेज के जरिए छात्रों को Canada भिजवाया था। पुलिस ने आरोपी राहुल भार्गव को गिरफ्तार किया है। वहीं दूसरा आरोपी ब्रजेश मिश्रा विदेश भाग गया है।
ब्रजेश मिश्रा के खिलाफ हमने लुकआउट सर्कुलर नोटिस है वो जारी करवा दिया और जैसे ही हम बाकी भी इंटर एजेंसी जो कोऑर्डिनेशन आगे चाहते हैं ताकि हम जल्दी से जल्दी इस चीज़ को जस्टिस से पहुँचा।
वहीं Canada गए छात्रों का कहना है कि उनकी कोई गलती नहीं है।